जय हिंद दोस्तों, मैं Bhupendra Namdev. कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में मस्त होंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, यह पेपर ssc gd का प्रीवियस ईयर का पेपर है, यानी जो आपकी पिछली भर्ती ssc gd की निकली हुई थी उसका यह पूरा आंसर की है। तो आज हम gk gs के सेक्शन को या gk gs के पार्ट को सॉल्व करने वाले हैं। इसके अलावा भी कुछ प्रीवियस ईयर के पेपर, चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे वो हिंदी हो, चाहे वो gk gs हो, मैं सॉल्व करा चुका हूं। तो अगर आप वो देखना चाहें तो वीडियो प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो। ये देखिए आपका section part B, general knowledge and general awareness. तो दोस्तों gk gs का आपका पहला प्रश्न है और आपको एक बात बताना चाहूँगा दोस्तों, जितना ज़्यादा आप प्रीवियस ईयर के पेपर लगाओगे, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, उतना ही आपका चांस है कि सबसे ज़्यादा नंबर आप ला पाओ, क्योंकि आपको एक तो अभ्यास हो जाएगा और आपको ये भी पता चल जाएगा कि यहाँ से आपके प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इस, इस टॉपिक से पूछे जा रहे हैं, तो वो टॉपिक आप अच्छे से कवर कर सकते हो। और जो आपके प्रश्न रहते हैं वो बार-बार एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, अलग से कोई प्रश्न नहीं बनता है। तो दोस्तों gk gs का आपका पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस देश के संविधान से गृहीत हैं, यानी किस देश के संविधान से लिए गए हैं। तो दोस्तों भारतीय संविधान में जो आपके मूल कर्तव्य हैं वो आपके रसिया या रूस या U S R, U S S R से लिए गए हैं। ठीक है, जो भी वर्तमान में रूस कहलाता है, जिसे हम रसिया भी बोलते हैं, वहाँ से जो अपने भारतीय संविधान के मूल कर्तव्य हैं लिए गए हैं। तो ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही है। और ये जो प्रश्न बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, खासकर ssc gd में, तो ऐसे प्रश्नों को आप जरूर ध्यान दें और अच्छे से इसको समझें। अगला देखिए, डैश का विकास भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था। तो दोस्तों पंचवर्षीय योजना से भी बहुत आपके प्रश्न पूछे जा रहे पूछे जा रहे हैं, उनके उद्देश्य तथा पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई थी, दूसरी पंचवर्षीय योजना, पहली पंचवर्षीय योजना, ऐसे प्रश्न आपके हंड्रेड परसेंट पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो आपका पहली पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? कृषि था। क्या था? कृषि था। ठीक है, तो ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, इसके अलावा प्रथम जो पंचवर्षीय योजना है वो आपका उन्नीस सौ इक्यावन में स्टार्ट हुई थी, जो आपका उन्नीस सौ छप्पन तक चली थी। ठीक है, और उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक आपकी दूसरी पंचवर्षीय योजना है, उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक। ठीक है, तो ये प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, नवजात मृत्यु दर किसी दिए गए वर्ष या अन्य अवधि में प्रति एक हज़ार जीवित जन्मों के जीवन के पहले डैश के दौरान होने वाली मृत्यु की संख्या को संदर्भित करता है। तो पहले 28 दिन के दौरान, कितने? पहले 28 दिन के दौरान। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल आपका सही होगा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका करंट अफेयर्स से है। तो करंट अफेयर करंट अफेयर्स आपके जो वर्तमान में जो आपकी महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, अध्यक्ष हैं आपके महानिदेशक, जो आपकी भारत की एजेंसी जैसे कि आपका इसरो हो गया, ठीक है, आपका डीआरडीओ हो गया, इनके अध्यक्ष हो गए, और जो आपकी भारत सरकार की तरफ से जो सेंट्रल गवर्नमेंट हो या वो आपका स्टेट का गवर्न गवर्नमेंट हो, उनकी तरफ से जो योजनाएं चलाई जाती हैं उनका आपको अच्छे से पता होना चाहिए। यहीं से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं करंट अफेयर्स में खासकर। अगला देखो, नवंबर 2022 के अनुसार भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार, मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो वो है आपके बी अनंत नागेश्वरन। कौन है? बी अनंत नागेश्वरन। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपका, किसी संस्था के स्वामित्व वाली वस्तुएं डैश कहलाती हैं। तो क्या कहलाती हैं? परिसंपत्तियां कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? परिसंपत्ति, क्योंकि वो किसी संस्था की है। तो ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही होगा। तो बढ़ते हैं किसी बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा मणिपुर का एक विशिष्ट मार्शल नृत्य रूप है? तो कौन सा है? वो है आपका थांगता। कौन सा है? थांगता। तो ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही होने वाला है। ठीक है, जो आपका थांगता है वो आपका विशिष्ट मार्शल नृत्य है। ठीक है, तो ऑप्शन फोर बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है आपका वही पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड है। तो देखो पंचवर्षीय योजना का दूसरा प्रश्न पूछ लिया। आठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे? तो दोस्तों आठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान पीवी नरसिम्हा राव कौन थे? पीवी नरसिम्हा राव थे। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, प्रसिद्ध नौचंदी मेला वर्ष में एक बार डैश राज्य में होता है। तो दोस्तों आपका जो नौचंदी मेला है वो आपका कहाँ का है, किस राज्य का है? वो उत्तर प्रदेश का है। कहाँ का है? उत्तर उत्तर प्रदेश राज्य में होता है। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, फुटबॉल क्लब मोहन बागान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो कब हुई थी इसकी स्थापना? इसकी स्थापना अठारह सौ नवासी में हुई थी। तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका पॉलिटी से बहुत ही आसान प्रश्न है। भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो कितनी होनी चाहिए? अगर आपको भारत में राष्ट्रपति बनना है तो आपकी जो आयु होना चाहिए वो पैंतीस वर्ष से कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, मिनिमम पैंतीस साल आपकी उम्र होना चाहिए। अगला देखो, अगला प्रश्न आपका करंट अफेयर्स से है। अगस्त 2022 में भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली? तो किसने शपथ ली? तो वो हैं आपके उदय उमेश ललित। कौन है? उदय उमेश ललित। तो ऑप्शन वन बिल्कुल सही होगा, उदय उमेश ललित। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस धातु में सर्वाधिक विद्युत संवाहकता होती है? तो किस धातु में होती है? तो दोस्तों चांदी में होती है। किस धातु में? चांदी में सबसे ज़्यादा। तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही होगा। ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है। अगला देखिए, पृथ्वी के एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह की पहचान कीजिए। तो पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है चंद्रमा। कौन सा है? चंद्रमा। तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, स्वच्छ भारत मिशन को वर्ष डैश तक स्वच्छ भारत के दृष्टिकोण को पूरा करने के लिए शुरू किया गया था। तो कब तक? ये भैया आपका अक्टूबर, दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक स्वच्छ भारत को स्वच्छ भारत के दृष्टिकोण को पूरा करने के लिए शुरू किया गया था। ठीक है, तो ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल सही होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन मोलस्का के अंतर्गत आता है? तो कौन आता है? तो भैया वो है ऑक्टोपस। ऑक्टोपस, ऑक्टोपस सभी लोग जानते हैं, समुद्री जीव है। अगला देखो, निम्नलिखित में से किसने ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 में ओलंपिक कॉल्ड्रॉन को लौ देकर प्रकाशित किया था? तो किसने किया था? तो नाओमी ओसाका ने किया था। किसने? नाओमी ओसाका ने। तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही होगा, नाओमी ओसाका। अगला देखिए, जतिन गोस्वामी ने किस नृत्य शैली में अपने योगदान के लिए अनेक पुरस्कार जीते? तो किस, किस शास्त्रीय नृत्य में, किस नृत्य शैली में? भैया उसने शास्त्रीय नृत्य शैली में, किसमें? सत्रिय नृत्य शैली में। ठीक है, तो ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही होगा। और ये प्रश्न पूछा जाता है अगर शास्त्रीय जो आपका शास्त्रीय नृत्य है किस राज्य का है? तो भैया ये असम का है। किस राज्य का है? असम का। भरतनाट्यम तमिलनाडु, उड़ीसा उड़ीसी, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश। अगला देखो, जनरल डायर ने किस वर्ष में मार्शल लॉ के दौरान कमान संभाली थी? तो भैया इन्होंने उन्नीस सौ उन्नीस में संभाली थी। किस वर्ष संभाली थी? उन्नीस सौ उन्नीस में। अगला देखो, उन्नीस सौ उन्नीस में आपका जलियांवाला हत्याकांड भी हुआ था। व्यापार और वाणिज्य का विस्तार करने और विदेशी मुद्रा लाने में क्या मदद करता है? तो क्या मदद करता है? तो दोस्तों निर्मित वस्तुओं का निर्यात। क्या करता है? निर्मित वस्तुओं का निर्यात। तो ऑप्शन फोर बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, निम्नलिखित में से कौन सा पुरातात्विक स्थल वर्तमान भारत में स्थित नहीं है? तो कौन सा? मैहरगढ़। कौन सा नहीं है? मैहरगढ़। ये आपका भारत में नहीं है। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। तो दोस्तों ये थे आपके जी के जी एस के प्रश्न। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है, कुछ मिस्टेक हुई तो भी बताना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और।
तो जाने हम हम ठीक से कर आए। तो आ गए थे पेपर का तो जाने के बाद।